नमस्कार साथियों, नॉलेज बैंक चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कैसे आप सभी साथियों? ग्रुप डी की भर्ती परीक्षा का जो परिणाम है वो आज आने वाला है आरआरबी का, ठीक है, रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा जो भर्ती परीक्षा ली गई थी ग्रुप डी के रिगार्डिंग, जो कि बासठ हज़ार पदों पर थी, ठीक है, जो बासठ हज़ार पदों पर थी, उसका रिजल्ट आपको काफ़ी दिनों से इंतज़ार है, ठीक है। जो भर्ती आपकी बहुत बड़ी भर्ती है और जो जो कि परीक्षा भी बहुत बड़ी परीक्षा थी, जो कि चार माह में पूरी हुई थी, ठीक है, तो उसका जो है रिजल्ट आ जाने वाला है। और क्या है पूरी न्यूज़, आइए हम जानते हैं इस पूरी न्यूज़ के बारे में। ये देखिए, ये आज का न्यूज़पेपर की कटिंग है, ठीक है। तो ग्रुप डी की जो परिणाम, जो परीक्षा परिणाम है वो आज आने वाला है। देखिए पूरी न्यूज़ हम पढ़ लेते हैं। रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी द्वारा पिछले वर्ष ली गई ग्रुप डी के विभिन्न पदों की भर्ती परीक्षा परिणाम सोमवार को जारी होगा। आरआरबी इलाहाबाद के अधीन इस परीक्षा में तकरीबन 10 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए। सफल अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा में शामिल होंगे। शारीरिक दक्षता परीक्षा के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता साफ होगा। ग्रुप डी के बासठ हज़ार पदों से बासठ हज़ार से ज़्यादा पदों के लिए रेलवे की ओर से पिछले वर्ष 17 सितंबर से 17 दिसंबर के के मध्य ऑनलाइन परीक्षा भर्ती जो ली गई थी। आरआरबी इलाहाबाद की बात करें तो उसके जो अधीन आने वाले हैं वो चार हज़ार सात सौ बासठ पदों के लिए तकरीबन सत्रह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। दस लाख के आसपास अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। अब ग्रुप डी के विभिन्न पदों की भर्ती परीक्षा का परिणाम चार मार्च को सोमवार को जो है दोपहर तीन बजे जारी होगा। आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन एस ए एम नकवी के मुताबिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता में शामिल होने के लिए बुलाया जाएगा। तिथि बाद में जारी होगी, ठीक है। तो ये देखिए, चार माह में भर्ती पूरी हुई थी रेलवे ग्रुप डी की और परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को देनी होगी शारीरिक दक्षता की परीक्षा। तो आप जानते हैं कि शारीरिक दक्षता परीक्षा में इसमें क्या होने वाला है, ठीक है। तो इसमें जो होने वाला है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें होगी एक किलोमीटर की रेस होगी, ठीक है। वो लड़कियों के लिए भी और लड़कों के लिए भी, दोनों के लिए बराबर है, ठीक है। अब लड़कों के लिए चार मिनट पंद्रह सेकंड में है, ठीक है, उसका समय चार पंद्रह है। और लड़कों के लिए जो चार चार पंद्रह है और लड़कियों के लिए जो है पाँच पंद्रह का समय दिया गया है, ठीक है। और अब और इसमें क्या होगा, इसमें जो है और आपका होने वाला है वो होने वाला है एक वजन। वजन कैसा, जो 35 किलोग्राम का जो है आपको वजन उठा करके दौड़ना है 100 मीटर, ठीक है। उसका समय रहेगा आपका दो मिनट का, ठीक है। और लड़कियों के लिए वो है 20 किलो, ठीक है, 20 किलो वजन, जो कि दो मिनट जो है 100 मीटर ही रहेगा उनका भी डिस्टेंस, ठीक है। तो ये होने वाला है। अब बात करते हैं कि फिजिकल कब से होने वाला है, ठीक है। तो फिजिकल ये आपका 35 किलोग्राम और 20 किलोग्राम काफ़ी टफ होने वाला है। ऐसा नहीं है कि आसान है 35 किलोग्राम वजन को लेकर दौड़ना, ठीक है।
और अब बात करने वाले हैं कि आपका जो फ़िज़िकल होने वाला है वो कब होने वाला है। तो देखिए, आरआरबी रेलवे जो भर्ती बोर्ड है वो इस भर्ती को जल्दी से जल्दी पूरा करना चाहता है, ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हैं आरपीएफ का जो आपने यदि दिया होगा तो आरपीएफ एसआई और कांस्टेबल का, ठीक है, जल्दी जल्दी जो है उनके आंसर की और रिजल्ट जल्दी जल्दी जारी करके फिजिकल के लिए फटाफट से उनको बुलाया जा रहा है कैंडिडेट्स को, और रिजल्ट भी उसी दिन दे दिया जा रहा है, ठीक है। तो इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितनी जल्दी आरआरबी बोर्ड कर रहा है या फिर आर आरपीएफ के लिए भी, यानी कि कुल मिलाकर के जो रेलवे भर्ती बोर्ड है, जो रेलवे का जो भर्ती करने का जो प्रोसेस है वो बहुत ही तेज़ है, ठीक है। अब जल्दी से जल्दी उनको भर्ती प्रक्रिया को पूरी करना चाहता है। तो जैसे आज चार तारीख को आपका रिजल्ट आ जाता है तो आपका जो फिजिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा वो आपको 20 से 25 दिन के अंदर अंदर आपको जो है, या इतने दिन में आपका जो है आपको बुला लिया जाएगा फिजिकल के लिए। और आपको फिजिकल दे करके उसके बाद जो आपका परिणाम होगा फिजिकल क्लियर होने के साथ ही आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो भी उसी के साथ साथ आपका हो जाएगा, ठीक है। तो भर्ती के लिए आपको जो है लगभग दो गुना कैंडिडेट्स को जो बुलाया जाएगा और आपका रिजल्ट देने के बाद फिर आपका ये जो रिजल्ट होने के बाद आपका फिजिकल हो जाएगा और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरी, उसी के साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका बच जाएगा फाइनल रिजल्ट, और फाइनल रिजल्ट फिर होगा आपका मेडिकल, और फाइनल सिलेक्शन आपका मेडिकल के बाद हो जाएगा। तो यही प्रक्रिया बाकी है। तो इस प्रक्रिया को लगभग आपका जो है लगने पूरा होने में आपका ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है, आपका मुश्किल से दो महीने, ठीक है, दो महीने में यह पूरी प्रक्रिया हो सकती है, ठीक है, जिस हिसाब से रेलवे भर्ती को पूरा करने में लगा हुआ है। तो आप ज़्यादा आप, आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा आपको नौकरी के लिए। तो थैंक यू साथियों, धन्यवाद।